दोस्तों subscribe करो भंडार टीवी को और दबाओ इस घंटे को ताकि आप ऐसी वीडियो सबसे पहले देख पाओ।
हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं मिनट भर में हद से ज्यादा गोरापन पाने का अचूक gharelu nuskha, पाओ दूध सा गोरापन। पहले ही आपको बता दूं, इसमें अभी एक ऐसी चीज प्रयोग करूंगा इस वीडियो में जो कि आपके चेहरे को ऐसा गोरापन प्रदान करेगा जो कि अपने आप में लाजवाब होगा। दोस्तों ये जो नुस्खा मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं ये हद से ज्यादा गोरापन बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा कारगर नुस्खा है। आपको करना क्या होगा कि इस वीडियो को अंत तक देखना होगा। अंत तक क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि अभी इसमें एक ऐसी चीज प्रयोग करूंगा मैं जो कि जिसकी मात्रा थोड़ी सी भी ऊपर नीचे हुई तो मैं सही बता रहा हूं आपके चेहरे की बैंड बज जाएगी। इसलिए मैं आपको बता दूं, अगर आप देख रहे हैं तो ध्यान से देखिए, बिल्कुल जैसी मात्रा मैंने बताई बिल्कुल परफेक्टली यूज कीजिएगा, एकदम जबरदस्त रिजल्ट मिलेंगे। तो आपको करना क्या होगा दोस्तों, करना यह होगा कि पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, नीचे जाके घंटी भी दबा लीजिएगा उसके बाजू में, और अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आते रहूंगा। तो दोस्तों इस वीडियो में अभी हम तीन चीजों का इस्तेमाल करने वाले हैं। वो तीनों चीजें जो हैं वो बहुत ही इजीली आपको मिल जाएंगी और मैं जानता हूं अभी भी आपके घर में ही पड़ी होंगी, लेकिन आपको नहीं पता होगा वो आपको गोरा भी कर सकती हैं। तो क्या-क्या चीजें हैं चलिए जान लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि आपको ले लेना होगा बेसन। ये तो आपको किसी भी दुकान में आसानी से मिल जाएगी, तो आपको बेसन लेना होगा। कितना लेना है, क्या लेना है सब जानिए, लेकिन ध्यान से देखिए। मैं बता रहा हूं इसमें एक चीज भी डालूंगा जिसकी मात्रा ऊपर नीचे हुई तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए ध्यान से देखिए। तो आपको करना क्या होगा कि आपको इस प्रकार से लगभग अपने चेहरे में लगाने के हिसाब से आपको लेना है। तो लगभग यहाँ जैसे कि मान लीजिए मैं डेढ़ चम्मच के आसपास ले रहा हूं, एक इस एक चेहरे में लगाने लायक तो इतना तो हो ही जाता है। तो आपको लगभग जैसे मैंने इतना लिया, तो अब आपको यहाँ करना क्या होगा कि यहाँ आपको जो दूसरी चीज इस्तेमाल करनी है वो है दोस्तों शहद। अब ये जो है शहद आप कोई सा भी ले सकते हैं, प्योर मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों। वैसे तो मैंने यहाँ जो है पतंजलि का यूज कर लिया है, आप चाहें तो कोई और भी कर सकते हैं। तो ये तो हो गई दूसरी चीज। अभी एक और चीज डालनी है, तो पहले इसे हम डाल लेते हैं। तो ये जो है शहद हम यहाँ यूज करेंगे, आप देख सकते हैं शहद है। तो आपको करना क्या होगा कि लगभग आपको यहाँ इस प्रकार से एक चम्मच के आसपास ले लेना है। तो जैसे आप इसे लेंगे एक चम्मच के आसपास, उसके बाद आपको यहां क्या करना होगा कि इस प्रकार से इसे डालने के बाद आपको यहां तीसरी चीज प्रयोग करनी है। वो क्या है, वो है दोस्तों आपका हमारा अपना बेकिंग पाउडर, या फिर जिसे हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं, जो कि लगभग एक जैसा ही होता है, लेकिन दोनों चीजें अलग हैं। यहां मैं जो है बेकिंग पाउडर यूज कर रहा हूं। तो पहले इसे खोल लेते हैं। यही वो चीज है जिसकी मात्रा बिल्कुल आपको ध्यान से इस्तेमाल करनी है। मैं आपको बता रहा हूं मात्रा बिल्कुल भी ऊपर नीचे हुई तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको करना क्या होगा कि पहले आपने इन सभी चीजों को डाल लिया।
अब आपको क्या करना है कि आपको यूज करना है बेकिंग पाउडर का। तो आपको मात्रा कितनी लेनी है ये देखिए, बिल्कुल थोड़ी सी, एकदम थोड़ी सी, क्योंकि ये जो चीज है दोस्तों ये अच्छा भी कर सकती है आपके चेहरे को और बेकार भी बना सकती है, क्योंकि इसका ज्यादा इस्तेमाल, इसका ज्यादा इस्तेमाल आपकी स्किन को खराब कर सकता है। रोजाना इस नुस्खे को आप प्रयोग मत कीजिएगा, मैं पहले ही बता रहा हूं, रोजाना मत कीजिएगा, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको इस प्रकार से इसे कर लेना है और फिर मिक्स करना है इसे। तो ये जो है हमारा ये बन जाएगा। अब आपको इसे मिक्स करना है, तो पहले मैं इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेता हूं। और इसे आप बनाने के लिए इसमें जो है थोड़ा सा दूध भी डाल सकते हैं, आप थोड़ा सा दूध डाल लीजिए और इसे पेस्ट बनाइए, और फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको इसे लगाना कैसे है। आप दोस्तों देख सकते हो ये जो चीज है ये लगभग पूरी तरीके से बन के तैयार हो चुकी है। अब आपको करना क्या होगा कि आपको इसे लगाना होगा। लगाना कैसे है, मान लीजिए स्किन है आपकी, तो आपको करना क्या होगा कि आपको इस प्रकार से इसे अपनी स्किन पर लेना है, ठीक है, और इसे अपनी स्किन पर इस प्रकार से अच्छी तरीके से इस प्रकार से लगा लेना है। आप देखेंगे थोड़ी देर में बिल्कुल जो है सॉफ्ट हो जाएगा, आपकी स्किन पे लग जाएगा अच्छी तरीके से। हमने यहाँ बेसन और शहद का इस्तेमाल किया है, जिसके कारण ये हमारी स्किन को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। जब आप इसे लगाएंगे तो आपको हल्का सा थोड़ा हीट भी लगेगा, वो इसलिए लगेगा क्योंकि यहाँ हमने जो है बेकिंग पाउडर इस्तेमाल किया है, तो उसके कारण लग सकता है थोड़ा। इस प्रकार से लगाइए और सिर्फ 10 मिनट तक के लिए इस प्रकार से रहने दीजिए, सिर्फ 10 मिनट। और जैसा मैंने आपको मात्रा बताई थी, थोड़ी सी, बिल्कुल एकदम थोड़ी सी, चुटकी भर से भी कम, तो आपको उस प्रकार से लेना और इसे इस्तेमाल करना है। और इसे इस प्रकार से लगाइए, अच्छी तरीके से इस प्रकार से लगाइए। और उसके बाद आपको करना क्या होगा कि अपने चेहरे को धो लेना है। चेहरा धो लीजिए और उसके बाद रिजल्ट आपके सामने है। ऐसा जबरदस्त इफेक्ट आपको मिलने वाला है दोस्तों। अब साथ ही साथ मैं आपको बता देता हूं कि कितने दिनों तक आपको इसका यूज करना है, कितने दिनों में इफेक्ट मिलेगा, सारी चीजें बता देता हूं। तो आपको करना क्या होगा कि इस प्रकार से जैसे आप लगाएंगे तो आपको ये हफ्ते में मुश्किल से एक या दो बार आपको प्रयोग करना है। जिनकी ऑयली स्किन है उनको थोड़ा ध्यान देना होगा, कम से कम अपने चेहरे को दिन में कम से कम दो बार धोया करें तो आपको जो है अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं इस प्रकार से नुस्खे प्रयोग करके। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते, लाइक किया करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता हूं आपसे दूसरे वीडियो में किसी और इस प्रकार के नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।